चलो गाइस अभी आमी मुझी से ड्रिंक्स के नाम गेस करेंगे तो ये पहली इमेजेस को देखो और फटा फट से मुझे ड्रिंक का नाम नीचे कमेंट में बता दो इसलिए तुम लोगों ने पिया है और इसलिए तुम लोगों को इसका नाम नीचे कमेंट करना ही है फटा फट से कमेंट करो यह कॉक ए कोला कैन तो बन जाएगा कोका कोला क्या तुम लोगों नहीं गेस कर लिया था यह गेस कर लिया होगा तो फटा फट से अब ये वाला भी गेस कर लो ये तो बहुत है सिंबल है मैं हिंदू इससे तुम लोगों की विंग्स आ जाते है अब तो फटा फट से निचे कमेंट करी दो यह Red Bull तो बड़ा Red Bull Drink Red Bull gives you wings क्या ये भी कमेंट कर दिया था तुम लोगोंने तो अभी ये वाला निचे कमेंट करो मुझे पादा है ये तो तुम लोग कमेंट करी दोगे तो फटा फट से चल दे से निचे कमेंट कर दो यह ट्रोफी कैन ए तो बनेगा ट्रोपिकाना ट्रोपिकाना 100% हर दिन 100% सुना होगा तुम लोग ने चलो अभी फिर ये वाले ड्रिंक का भी नाम बता दो ये तो तुम लोग ने पिया ही है ये औरेंज औरेंज होता है बस इससे जादे हिंड ने दूँगा मैं ये है मी रिंडा मिला देंगे तो बनेगा मिरिंडा पिया है न तुम लोग ने तो फिर अभी ये वाला भी बता दो ये तो 100% तुम लोग बता ही दोगे ये तो बहुत सिंपल है चल दी सा नीचे कमेंट करो ये है एप और ये ए तो बना एपी फिज क्यों मस्ती न ये वी तो चलो अभी ये वाली बता दो ये तो अगर तुम लोग ट्रावल करते हो ना ट्रेन से या प्लेन से तो तुम लोग मुझे बता ही दोगे तो फटा फट्चे नीचे कमेंट कर दो ये तुम लोग नहीं देखाई होगा ये है पेपर बोट पेपर बोट की ड्रिंक्स हम लोग ज़्यादा तर स्टेशन पर एएर्पोर्ट पर देखते ही हैं चलो अभी फिर ये वाला बता दो ये तो सिंपल ही है तो जल दीसे तुम लोग बता दोगे कमेंट करो नीचे ये है एस पी राइट मिला देने पे बनेगा स्प्राइट कितना मस्ट हो तर ना स्प्राइट भी येस I like it अभी फिर ये बाला भी बता दो ये तो बता ही दोगे इसमें तो ज़्यादा सोचने वाली बात ही नहीं है इसलिए जल्दी से कमेंट करो ये फैन, ये टाटा उसमें से वन लोग टा ले लेंगे तो बनेगा फैन्टा कमेंट किया ना तुम लोगोंने अभी फिर ये वाला बता दो ये थोड़ा सा टफ लग सकता है इसलिए अच्छे से सोचो और जल्दी से निच्छे कमेंट कर दो ये है मिनिट का हैंड और ये है मेड तो बनेगा मिनिट मेड ये भी एक मसदा ड्रिंक है चलो फिर अभी ये लास्ट वाला बता दो ये तो तुम लोगों कमेंट फटा फट करना ही है तो चल दी से नीचे कमेंट करो यह 7 अप तो मिला देने पर बनेगा 7 अप क्या तुम लोगों ने सभी ट्रिंक से नाम बता दिये थे वैसे अगर आप अभी क्लास 6 से 12 में पढ़ रहे हो तो आप सभी के लिए मेरे पास अच्छी न्यूज है अनकैडमी पर अभी तक आपको मेरा कोड QT10 यूज करने पे 10% आफ मिलता था अनकैडमी सब्सक्रिप्शन पे लेकिन अनकैडमी स्पेशल प्राइस वीक में आपको मिलेगा और भी एक्स्ट्रा 10% यह उफर स्टार्ट हो रहा है 18 से यह सब्सक्रिप्शन से आप unlimited batches में enroll कर सकते हैं यह batches specially आपकी CVSE की preparation को ध्यान में रखके launch किया गया है जो की कुछ इस तरीके से है Class 11 and 12 के लिए device batch for term 1 exam for science 20 September को और for commerce के लिए 20 September Class 10 के लिए term 1 का जो core batch है math, science, assiste, English का वो 20 September को Class 9 का जो focus batch है मतलब की math, science और assiste के लिए वो भी 20 September को और Class 6, 7, 8 वालों के लिए crossover batch, maths and science के लिए वो भी 20 September को यह सारे batches में आप enroll करके unlimited access of plus subscription, India's top educators, interactive live classes, test series and quizzes, structure courses and PDFs यह सब आप ले सकते हो दोस्तों मेरा मानना है कि अगर आप CVSE Class 6 से लिएके 12 में है तो इससे भैतर मौका नहीं हो सकता subscription purchase करने का description में link दिया है, use करें मेरा code QD10 और आप इस extra 10% को enjoy करें अभी अगली पहेली, इस जोकर को ध्यान से देखिए और बताईए कि इसका परचाई कौन सा है A, B, C या D तो अच्छे से देखिए और answer कमेंट करिए answer है C अभी इस helicopter की image को देखिए और बताईए कि इसकी परचाई कौन सी है अपना answer कमेंट करें helicopter की परचाई ये B वाली है अभी अगली पहेली अभी बताईए कि इस image में क्या गलती है अच्छे से देखिए यहां bridge की नीचे जो river जा रही है वो bridge के दूसरे तरफ है ही नहीं यही यहां की गलती है अभी इस image में गलती बताईए और answer कमेंट करिए यहां कैलेंडर में 31 जून लिखा है और जून 30 तक ही होता है अभी अगली पहेली एक आदमी के हाथ में 6 उंगलियां थी लेकिन फिर भी लोग उसे अकबर बुलाते थे क्या आप बता सकते हैं ऐसा क्यूं था answer कमेंट करें अरे इसमें इतना सोचने वाली क्या बात थी क्योंकि उसका नाम ही अकबर था इसलिए उसे लोग अकबर बुलाते थे अभी यह बताईए एक एरोप्लेन के अंदर 50 इंट थी एक आदमी ने घेट खोलकर एक इंट नीचे गिरा दी तो बताईए अभी प्लेन में टोटल कितने इंट बचे हैं अरे हर चीज को लॉजिकली सोचने की क्या ज़रत है वहां 49 इट ही बचेंगे चलो एक और एक आदमी रास्ते से जा रहा था अचानक की उसकी मौत हो गई अब अगिर ये कैसे हो गया आप अपना अंसर कमेंट में बताईए क्या आपको समझ आया जो इट प्लेन से गिरा था वो उसके सर पे आके लगा इसलिए वो मर गया और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्द इसे कर लो और इन मज़ेदार वीडियोस को भी देखो ये राइट वाली की पहिलिया तो बहुत ही टफ है तो अब भी इस पे क्लिक करके वीडियो देखो आपको बहुत मज़ा आएगा क्लिक हेर